हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग चेकआउट करने वाले हैं दो मॉन्स्टर आईफोन्स अपने साइज के मुताबिक, जो कि है iPhone 14 Plus और iPhone 14 Pro Max, और इनका करेंगे आज full in depth comparison including camera comparison और सारी चीजें, और ये जानने की कोशिश करेंगे क्या आपको iPhone 14 Plus लेना चाहिए जो 128 GB के लिए आता है 90,000 रुपीज में, या फिर iPhone 14 Pro Max लेना चाहिए जो 128 GB के लिए आता है 1,40,000 रुपीज के लिए। तो यहाँ पे इन दोनों के बीच 50,000 रुपए का डिफरेंस है। तो क्या है इन दोनों लेटेस्ट आईफोन्स के अंदर ऐसा डिफरेंट लुक्स के अलावा जो इनको 50,000 रुपए जो है एक दूसरे से अलग बनाता है, सेपरेट बनाता है, यानी कि iPhone 14 Plus से iPhone 14 Pro Max जो है 50,000 रुपीज एक्सपेंसिव है। तो आइए ये चीज चेकआउट कर लेते हैं और देखते हैं क्या पैसे बचा के आपको 14 Plus लेना चाहिए और उसके साथ एक Apple Watch आप ले सकते हो, AirPods ले सकते हो इन 50,000 रुपए में, या फिर best of the best iPhone 14 Pro Max ले जाना चाहिए। कितना डिफरेंस है एग्जैक्टली आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो डिजाइन देखिए काफी सिमिलर है क्योंकि दोनों आईफोन है, लेकिन यहाँ पे ट्रिपल कैमरा का सेटअप आपको देखने मिलता है पीछे, और एक लाइडर स्कैनर, एक फ्लैश, और यहाँ पे डुअल कैमरा का सेटअप देखने मिलता है और कोई लाइडर स्कैनर नहीं है, बस एक फ्लैश है। और यहाँ पे जो iPhone 14 Pro Max है इसका बैक है फ्रॉस्टेड ग्लास का, और वहीं पे iPhone 14 Plus का बैक है ग्लॉसी ग्लास का। ग्लॉसी बैक पे फिंगरप्रिंट्स आसानी से आ जाते हैं, फ्रॉस्टेड ग्लास पे नहीं। लेकिन यहाँ पे साइड जो है 14 Pro Max के ये है स्टेनलेस स्टील के, और iPhone 14 Plus के है एल्यूमिनियम के। तो एल्यूमिनियम पे जो है फिंगरप्रिंट्स आसानी से नहीं आते और स्टेनलेस स्टील पे आसानी से आ जाते। तो यहाँ वहां कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ट्रेड ऑफ है, लेकिन ऑब्वियसली गाइस क्योंकि ये एक प्रीमियम मटेरियल का बना हुआ है iPhone 14 Pro Max, तो ये डेफिनेटली दिखने में आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन क्योंकि ये प्रो सीरीज है एप्पल की, तो यहाँ पे कलर्स जो है काफी लिमिटेड है। ये ब्लैक आता है, फिर उसके बाद पर्पल आता है, गोल्ड और सिल्वर। वहीं पे iPhone 14 और 14 Plus के अंदर आप काफी सारे कलर्स के लिए जा सकते हैं, जैसे ये नया ब्लू कलर है और ये नया पर्पल कलर है, और इसके अलावा भी और भी कलर्स आपको मिल जाएंगे। बाकी दोनों फोन जो है बहुत ही वेल बिल्ट है और दोनों की IP rating IP68 की है, तो आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली दोनों फोन के साथ। लेकिन यहाँ पे यही चीज है कि प्रीमियम कौन सा फील ज्यादा होता है, तो वो है iPhone 14 Pro Max। और iPhone 14 Pro Max एक बहुत ही भारी फोन है, 240 ग्राम का, 240 ग्राम्स। वहीं पे iPhone 14 Plus भी काफी भारी है, 204 ग्राम्स का है, लेकिन फिर भी iPhone 14 Pro Max से थोड़ा सा हल्का है। तो आपको एक बड़ा ही फोन चाहिए लेकिन थोड़ा इजी टू हैंडल चाहिए, इतना डिफिकल्ट नहीं चाहिए जितना 14 Pro Max है, तो आपको iPhone 14 Plus के लिए जाना चाहिए, थोड़ा हल्का सा है 14 Pro Max के मुकाबले। अब ये जो डिजाइन बिल्ड के बारे में आपको बात बताया मैंने, इसके लिए आप एक्स्ट्रा कितना पैसा दे सकते हो, 10,000 रुपए दे सकते हो क्या? अगर दे सकते हो तब फिर आप जो है थोड़ा थोड़ा करके iPhone 14 Pro Max की तरफ जाएंगे, एक एक पैरामीटर जब हम कंपेयर करते रहेंगे। तो जैसे जैसे आप वीडियो देखते हैं हिसाब लगाते रहिए। अगला जो डिफरेंस है ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, वो है डिस्प्ले का। डिस्प्ले दोनों के अंदर 6.7 इंचेस के OLED panel है, लेकिन iPhone 14 Pro Max का जो डिस्प्ले है ये एक LTPO panel है। ये आपको 1 हर्ट्ज से लेकर 120 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट देता है, वेरिएबल रिफ्रेश रेट है, एप्पल इसको प्रोमोशन बोलता है। वहीं पे iPhone 14 Plus जो है ये आपको सिर्फ 60 हर्ट्ज का फिक्स रिफ्रेश रेट वाला पैनल देता है। अब इसका बेनिफिट आपको कहां पे मिलता है, एक तो ये है कि iPhone 14 Pro Max के अंदर आपको मिलता है एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सिर्फ और सिर्फ प्रो और Pro Max पे आता है इस तरीके का, और यहाँ पे आपको 14 Plus पे इस तरीके की ब्लैक स्क्रीन देखने मिलेगी जब फोन स्टैंड बाय मोड में रहेगा। दूसरा बेनिफिट इसका आपको नेविगेशन के टाइम पे, स्क्रोलिंग के टाइम पे आएगा, जहां पे हायर रिफ्रेश रेट आपको थोड़ा एक स्मूदर एक्सपीरियंस देगा। और तीसरा बेनिफिट आपको मिलता है गेमिंग के अंदर, जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। हाई FPS वाले गेम्स आप 14 Pro Max पे एंजॉय कर पाएंगे, 14 Plus तो खेल भी नहीं पाएगा उनको। डिस्प्ले के अंदर रिफ्रेश रेट के अलावा ब्राइटनेस का बहुत बड़ा डिफरेंस है। iPhone 14 Plus जो है ये 800 निट्स की पीक ब्राइटनेस दे सकता है, जबकि iPhone 14 Pro Max आपको दे सकता है 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस। तो ये जमीन आसमान का फर्क है। अब इंडिविजुअली अगर आप देखेंगे iPhone 14 Plus को तो 800 निट्स की ब्राइटनेस बहुत ज्यादा होती है और कितनी भी धूप हो आपको बहुत ही क्लियर दिख जाएगा 14 Plus। लेकिन अगर आप धूप के अंदर कुछ काम करना चाहते हो, जैसे कुछ फोटो आपने ली और उसको देखना चाहते हो प्रॉपर्ली, तो वो आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे iPhone 14 Pro Max के डिस्प्ले के ऊपर। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, जब ये 2000 निट्स तक जाता है, मैंने जब आउटडोर में कैमरा कंपेरिजन किया, अब आगे आप देखेंगे वीडियो के अंदर, उस टाइम पे ये 2000 निट्स की वजह से ये फोन को हीट भी बहुत जल्दी कर देता है इसका डिस्प्ले 14 Pro Max का, और फिर ये डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है बहुत ज्यादा डिम हो जाती है, जिसके बाद ये आपको 14 Plus से भी जो है खराब नजर आएगा। तो ये बात का भी ध्यान रख लेना, गर्मी भी बहुत जल्दी हो जाती है 14 Pro Max के अंदर इसके हायर पीक ब्राइटनेस की वजह से। और अब यहाँ पे डिस्प्ले का एक और बहुत बड़ा डिफरेंस है जिसके बारे में बात कर लेते हैं, वो है dynamic island vs notch. तो यहाँ पे हम समझेंगे डायनामिक आइलैंड और नॉच में एग्जैक्टली क्या फर्क है। देखो नॉच तो नॉच है, यहाँ पे ट्रू डेप्थ कैमरा सिस्टम है और यहाँ पे आपको ये कोई भी चीज एक्स्ट्रा करके नहीं देती। लेकिन dynamic island में एप्पल ने क्या किया है, थोड़ा सा इस नॉच को जो है छोटा कर दिया है। ट्रू डेप्थ कैमरा सिस्टम जो एप्पल का आता है, जो फेस आईडी सेंसर वगैरह होते हैं, उसको थोड़ा रिपोजिशन किया है और ये नॉच को नीचे लेके आ गया। लेकिन ये नॉच जो है अब एक्चुअल में ये रिस्पॉन्स करती है। देखिए इस तरीके से रिस्पॉन्ड करेगी आपके टच को। और अगर आप सपोज कोई म्यूजिक सुन रहे हो, यहाँ पे एक म्यूजिक हम लोग प्ले कर देते हैं और यहाँ से मैं जो है बाहर निकल जाता हूँ, तो ये म्यूजिक जाके इस नॉच में आपको नजर आने लगेगी। डायनामिक आइलैंड इसको एप्पल ने बोला है। अब यहाँ पे आप प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो यहीं से आप प्ले पॉज वगैरह सब कुछ कर सकते हैं और इसी पे आप टैप करके जो है इसको ओपन भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पे म्यूजिक प्ले हो रही है और सपोज यहाँ पे मैंने कोई टाइमर स्टार्ट कर दिया और अब यहाँ से बाहर निकल जाता हूँ, तब ये दोनों चीजें जो है यहाँ पे मुझे नजर आ जाती है। तो ये भी यहाँ से मैं ऑपरेट कर सकता हूँ। और मैं कुछ और एप्पल के एक्सेसरीज का इस्तेमाल करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मेरे एयरपॉड, जैसे मैं इनको कान में पहनूंगा, यहाँ पे एयरपॉड जो है आपको नजर आएंगे, बहुत ब्यूटीफुल लगता है ये सब। और अगर कोई मुझे एयर ड्रॉप करता है तो एयर ड्रॉप का भी स्टेटस जो है मुझे मेरे dynamic island के अंदर नजर आएगा। यहाँ पे देखिए बहुत ये भी प्यारा लगता है और देखने में अच्छा भी है और इन्फॉर्मेशन भी काफी अच्छी मिल जाती है इसमें आपको। यही नहीं, इस तरीके के काफी सारे बेनिफिट्स है डायनामिक आइलैंड में। जैसे यहाँ पे मैं अनलॉक करूंगा तो यहाँ पे फेस आईडी वाला जो अनलॉकिंग वाला सिंबल है वो भी यहाँ पे आ जाता है, एक फील गुड फैक्टर भी देता है और अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन भी देता है। अब dynamic island का क्या फर्क पड़ता है वीडियो वॉचिंग के दौरान, ये भी आपका एक सवाल होगा, ये भी काफी एक इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे तो अब आप बता नहीं सकते कि कौन सा फोन कौन सा है, लेकिन जैसे मैं इस वीडियो को स्ट्रेच करूंगा यहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि dynamic island में और यहाँ पे नॉच के अंदर आपको क्या डिफरेंस देखने मिलता है। नॉच जो है थोड़ा साइड पे रहता है, हमको इसकी आदत भी हो चुकी है, dynamic island नया है तो यहाँ पे ये थोड़ा सा इंट्रूड करता है क्योंकि ऑलमोस्ट उतनी ही जगह ले रहा है जितनी नॉच ले रहा है। लेकिन नॉच का जो ये हिस्सा ब्लैक डॉट है उसकी जगह पे dynamic island में आप थोड़ा सा डिस्प्ले को देख सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि कौन सी चीज के साथ ज्यादा आप कंफर्टेबल है वीडियो वॉचिंग के दौरान। बाकी वीडियो वॉचिंग का जो आपको एक्सपीरियंस है वो दोनों पे ऑलमोस्ट सेम है, बस ये है कि iPhone 14 Pro Max की ब्राइटनेस थोड़ी ज्यादा है तो उसका थोड़ा डिफरेंस यहाँ पे आपको देखने मिलेगा, अदरवाइज ऑलमोस्ट सिमिलर है सब कुछ। अब गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज सुन लीजिए। अब ये बात जो हम कर रही है iPhone 14 सीरीज के करें, लेकिन आपको 14 सीरीज, 13 सीरीज या 12 सीरीज कोई भी सीरीज लेनी है आईफोन्स की तो आपको सबसे बेस्ट डील देखने मिलेगी क्रोमा पे। और ना सिर्फ आईफोन्स बल्कि सारे कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे fridge, TV, AC, washing machine, refrigerator, सब पे आपको यहाँ पे बेस्ट डील मिलती है। क्रोमा से ऑनलाइन आईफोन शॉप करना is very safe and secure, क्योंकि एक तो क्रोमा जो है वो टाटा ग्रुप का प्रोडक्ट है and it is backed by mister Ratan Tata himself. और दूसरी चीज ये कि क्रोमा जो है खुद एप्पल के ऑथराइज्ड रीसेलर्स है। तो क्रोमा से शॉप करने पे आपको हमेशा जेन्युइन प्रोडक्ट ही मिलेंगे। और क्रोमा से ऑनलाइन शॉप करना जो है सेफ भी और बेनिफिशियल भी आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे एक तो रिटर्न का ऑप्शन है और एक्सचेंज जैसे भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं जब क्रोमा से ऑनलाइन शॉप करते हो। तो अभी जो फेस्टिव सेल चल रही है इसमें आपको लोएस्ट प्राइसिंग, बैंक डिस्काउंट्स और कैशबैक ऑफर्स भी क्रोमा पे ऑनलाइन शॉप करने पे मिल रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जो क्रोमा का लिंक है उस पर क्लिक करके आप अभी के अभी उनके वेबसाइट पे साइन अप कर सकते हो और इनका ऐप भी है जिसको आप अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हो ताकि आप कोई भी डील मिस ना करें। अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे दोनों फोन्स के स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो iPhone 14 Plus जो है ये आता है पिछले साल के A15 bionic chipset के साथ और 5 कोर के GPU के साथ, जो आपको iPhone 13 Pro और Pro Max में देखने मिलता था। और यहाँ पे पहली बार जो है नॉन प्रो मॉडल्स के अंदर एप्पल ने 6 GB का रैम दिया है। वहीं पे iPhone 14 Pro Max जो है ये आता है A16 bionic chipset के साथ और इसके अंदर भी 6 GB का रैम आता है, लेकिन इसका जो रैम टाइप है वो फास्टर है when compare to iPhone 14 Plus। अब normal day to day life में आपको कोई फर्क जो है दोनों डिवाइसेस में देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए मैं आपको बेंचमार्क बता देता हूं ताकि आपको पता चले कि एक डिवाइस दूसरे डिवाइस से कितना ज्यादा पावरफुल है। तो अगर आप iPhone 14 Plus और iPhone 14 Pro Max के सिंगल और मल्टी कोर के स्कोर्स देख लेते हैं कंपेयर करके गीकबेंच के CPU के स्कोर्स, तो यहाँ पे 14 Pro Max जो है ये मल्टी कोर के अंदर 1000 पॉइंट से आगे निकल जाता है when compare to iPhone 14 Plus। लेकिन सिंगल कोर का स्कोर जो है दोनों का सिमिलर है। लेकिन यहाँ पे GPU के स्कोर में अच्छा खासा फर्क है, जहां पे ये 12,500 के आसपास स्कोर कर सकता है, वहीं पे iPhone 14 Pro Max जो है 15,500 के आसपास स्कोर कर सकता है। तो 3,500 3,500 पॉइंट्स का यहाँ पे अच्छा खासा डिफरेंस आता है, जिससे आपको पता चल जाता है कि यहाँ पे 14 Pro Max जो है कितना ज्यादा पावरफुल है जब आप करेंगे कोई ग्राफिक इंटेंसिव टास्क जैसे गेमिंग वगैरह। अब यहाँ पे दोनों डिवाइसेस के गेमिंग को कंपेयर कर लेते हैं, तो यहाँ पे दोनों पे आपको बैटरी लाइफ तो गेमिंग के टाइम पे सिमिलर ही निकल जाएगी क्योंकि मैसिव बैटरी आती है दोनों के अंदर। लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले में फर्क होने की वजह से iPhone 14 Plus जो है ये सिर्फ 60 FPS के गेम्स ही मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है, उसके ऊपर जो है ये रिफ्रेश रेट को सपोर्ट नहीं कर पाएगा इसके डिस्प्ले के रेस्ट्रिक्शन की वजह से। जबकि iPhone 14 Pro Max पे आप इजीली 120 FPS वाले गेम जो है खेल सकते हैं काफी स्मूथली और आपको मजा भी आ जाएगा। तो गेमर हो तो आपको पता है पैसे एक्स्ट्रा कहां पे डालने हैं। अभी आपने काफी सारे पॉइंट्स देख लिए दोस्तों दोनों डिवाइसेस में। ऑब्वियसली iPhone 14 Pro Max तो बेटर है, लेकिन 50,000 रुपए बेटर है या नहीं आप मैं समझता हूं हिसाब डाल रहे होंगे। तो चलिए दोनों के कैमरास को कंपेयर करते हैं और कैमरा के कंपैरिजन के अंदर आप अच्छा खासा डिफरेंस जो है यहाँ पे देखेंगे। प्रॉपरली 4K के अंदर देखना हो, जितने बड़े डिस्प्ले पे हो सके उतने बड़े डिस्प्ले पे देखना, आपको समझ में आ जाएगा। iPhone 14 Pro Max में पहली बार एप्पल ने जो मेन कैमरा सेंसर है वो 48 मेगापिक्सल का दिया है और बाकी दो जो है अल्ट्रा वाइड और टेलीफोटो जूम लेंस ये है 12-12 मेगापिक्सल के। वहीं पे iPhone 14 Plus जो है वाइड और अल्ट्रा वाइड के सेटअप के साथ आता है और दोनों 12 मेगापिक्सल के है। फ्रंट फेसिंग कैमरा दोनों फोन के 12 मेगापिक्सल के और दोनों में ऑटो फोकस मिलता है। अब चलिए देखते हैं कैमरा कंपैरिजन।
तो गाइस आप मुझे देख रहे हो दोनों फोन्स के फ्रंट फेसिंग कैमरा से 4K 30 FPS पे, ये नॉर्मल मोड है, सिनेमैटिक वीडियो मोड नहीं है। तो यहाँ पे क्वालिटी कैसी निकल के आती है बताइए, और ऑडियो पे भी ध्यान रखना है कि किसमें आपको बेटर ऑडियो निकल के आती है। अब यहाँ से मैं उठ जाता हूँ, थोड़ा सा घूम जाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि सनलाइट वगैरह या HDR को किस तरीके से ये फेस पे मैनेज कर रहा है, डायनामिक रेंज कैसे जो है वो मैनेज।
अब यहाँ पे मैं कर रहा हूँ वॉइस ओवर क्योंकि इन दोनों को मैंने साइड बाय साइड बड़े स्क्रीन पे कंपेयर किया, तो यहाँ पे 14 Pro Max better है। अगर आप कलर्स देखे, हाईलाइट्स देखे, डायनामिक रेंज देखे, हर चीज़ में जो है 14 Pro Max better है 14 Plus से। 14 Plus जो है थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट कर देता है और वॉक करने के टाइम पे फ्रंट फेसिंग कैमरा में स्टेबलाइजेशन भी जो है
14 Pro Max में ही आपको बेटर दिखती है। और जो टक टक की आवाज़ आ रही थी वो एक्चुअली में ट्राइपॉड की थी, जो दोनों फोन्स ने कैप्चर किया है। दोनों फोन्स के अंदर 4K cinematic mode मिल जाता है आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा में वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे दोनों ने एक्सेलेंट काम किया, कोई फर्क नहीं है, लेकिन कुछ फर्क है जो मैं आपको बताता हूँ। एक तो 14 Pro Max stable है ज़्यादा, और दूसरा 14 प्लस पे आप देखेंगे तो आपको लेंस फ्लेयर वाला इशू जो है अब नजर आ जाएगा, जो कि 14 Pro Max में एप्पल ने एलिमिनेट कर दिया है। तो 14 Pro Max is better. ये 4K 30 FPS ultra wide angle camera, इसको पॉज करके आप लोग देख लेना। iPhone 14 Pro Max ही बेटर है 14 प्लस के मुकाबले। और यहाँ पे ये मेन लेंस पे हम आ जाते हैं और इस पेड़ की तरफ जो है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि 14 Pro Max जो है ज़्यादा क्लियर है 14 प्लस के मुकाबले, अगर आप बड़े स्क्रीन पे देखते हो तो। 14 Pro Max पे 3x optical zoom करता हूँ और 14 प्लस पे क्योंकि वो ऑप्टिकल जूम नहीं है, डिजिटल जूम करता हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कितनी क्लियर फुटेज है 14 Pro Max की। और 14 Pro Max को और डिजिटल अगर मैं जूम करूँ 15x तक ये जा सकता है, तब भी आप देखेंगे तो 14 प्लस के मुकाबले इसकी फुटेज जो है क्लियर है, 14 प्लस में ग्रेन ज़्यादा है। अब गाइस ये जो फुटेज आप देख रहे हो दोनों डिवाइसेस के रियर फेसिंग कैमरा से मेन लेंस से देख रहे हो 4K 30 FPS पे, 4K 60 FPS सारे कैमरास दोनों डिवाइसेस के जो है वो शूट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे ये वीडियो बताने का मकसद है, एक तो ऑडियो किसमें आपको बेटर आ रही है जब आप रियर फेसिंग कैमरा से शूट कर रहे हो, और साथ ही जो है कलर्स कैसे आ रहे हैं, ओवरऑल क्लैरिटी कैसी है, ओवरऑल डिटेल्स कैसे है, फोकसिंग कैसी है, ये सब भी आपको इसमें समझ में आ जाएगा। और ये दोनों फोन्स के अंदर सिनेमैटिक वीडियो मोड यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम ही है। रियर फेसिंग कैमरा अगर मेन लेंस से आप वीडियो बनाते हो तो यहाँ पे आपको कोई मेजर डिफरेंस देखने नहीं मिलेगा। दोनों के अंदर सिनेमैटिक मोड जो है वो 4K 30 FPS, 24 और 25 FPS पे आपको देखने मिलेगा। HDR on या ऑफ दोनों चीज़ आप कर सकते हो, दोनों की फुटेज सिमिलर है। एक क्विक ऑटो फोकसिंग टेस्ट यहाँ पे, और दोनों फोन में अलग अलग मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया और साथ में फिर अभी को कंपाइल करके दिखा रहा हूँ कि कैसे ऑटो फोकसिंग यहाँ पे काम करती है। तो प्रो मैक्स के पास लाइडर स्कैन का एडवांटेज है, लेकिन डे टाइम में नहीं, नाइट टाइम में वो मदद करता है ज़्यादा। बाकी दोनों में ऑटो फोकसिंग सेम है। वीडियो स्टेबलाइजेशन दोनों फोन्स के अंदर इक्वली गुड है, और ये एक्शन मोड में नहीं है, इतना जोर से भाग रहा हूँ तब भी काफ़ी बेहतर फुटेज है। और ये 13 प्रो के साथ मैंने जब कंपेयर किया था तब भी आप देखेंगे 14 सीरीज में इंप्रूवमेंट है। और ये है एक्शन मोड, मतलब मैंने इसको ऑन कर दिया तो स्टेबलाइजेशन जो है एकदम नेक्स्ट लेवल की हो जाती है। दोनों भी एक्जैक्टली सेम, कोई फर्क नहीं है। तो एक्शन मोड का मजा प्रो मैक्स पे भी ले सकते हो और 14 प्लस पे भी ले सकते हैं, बेस्ट है दोनों। और 14 Pro Max जो है मैक्रो वीडियो भी ले सकता है, जो कि 14 प्लस नहीं ले सकता। 14 प्लस को मैं अल्ट्रा वाइड पे भी डाल के आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कि 14 प्लस बिल्कुल भी मैक्रो वीडियो नहीं ले सकता, 14 Pro Max कमाल की लेता है यही चीज़। चलिए गाइस अभी फोटोग्राफी देख लेते हैं। तो यहाँ पे iPhone 14 Pro Max ने बेटर काम किया है, चेहरे पे डिटेल्स बेटर मेंटेन्ड है और HDR भी जो है इसमें बेटर काम कर रहा है 14 प्लस के मुकाबले। इस वाली सेल्फी के अंदर भी देखेंगे तो आपको सेम रिजल्ट देखने मिलेगा, जहाँ पे अगर जूम इन करके हम देखते हैं तो 14 Pro Max ही बेटर निकल के आता है 14 प्लस के मुकाबले। अब यहाँ पे एक चीज देख के मुझे खुशी भी हुई और दुख भी हुआ कि Pro Max पे तो एप्पल ने लेंस फ्लेयर का इशू सॉल्व कर दिया फ्रंट कैमरा में, लेकिन 14 प्लस पे ये चीज़ नहीं कर पाया है। और ये पोर्ट्रेट सेल्फीज है, यहाँ पे भी आपको लेंस फ्लेयर देखने मिलेगा 14 प्लस में, 14 Pro Max में नहीं। और डिटेल्स जो है अगर जूम इन करके देखते हैं 14 Pro Max में ही ज़्यादा कैप्चर करती है और 14 Pro Max ही जो है ये सेल्फी के अंदर भी पोर्ट्रेट मोड में बेटर काम करता है 14 प्लस के मुकाबले। अब रियर कैमरा के स्टिल फोटोज देख लेते हैं। अल्ट्रा वाइड के अंदर भी Pro Max जो है वो बेटर है प्लस के मुकाबले। इसके बाद आता है मेन लेंस, जो कि Pro Max में थोड़ा ज़्यादा वाइड है 14 प्लस के मुकाबले, तो ज़्यादा जो इमेज है वो कैप्चर होती है। फिर प्रो मैक्स में 2x का ऑप्शन मिलता है, जो 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर है उसमें क्रॉप इन करके। 14 प्लस में ये डिजिटल जूम है। फिर 3x optical zoom मिलता है 14 प्रो मैक्स में, जो कि 14 प्लस में अगेन डिजिटल जूम है। और लास्ट में प्रो मैक्स को और 14 प्लस को दोनों को 5x digital zoom पे लेके गया, तो सभी फोटोज के अंदर प्रो मैक्स ज़्यादा डिटेल कैप्चर करता है, बेटर है प्रो मैक्स। रियर कैमरा के मेन लेंस से जब किसी ह्यूमन सब्जेक्ट्स का फोटो लेंगे आप तो यहाँ पे सेम रिजल्ट आएगा, लेकिन जब 2x का इस्तेमाल करेंगे प्रो मैक्स पे, जो कि क्रॉप इन करता है मेन सेंसर पे, जो कि 48 मेगापिक्सल का है, तो यहाँ पे इमेज जो है काफी बेटर निकल के आती है 14 प्रो मैक्स पे, मतलब डिटेल भी वो ज्यादा कैप्चर कर रहा है। और जब हम मेन लेंस से पोर्ट्रेट फोटो लेंगे तो 14 प्लस में आपको बेटर लगेगा, क्योंकि 14 प्रो मैक्स का जो मेन लेंस है थोड़ा ज्यादा वाइड है, लेकिन डिटेल ज्यादा कैप्चर करता है ज्यादा मेगापिक्सल होने की वजह से। लेकिन जब आप उसको लेके जाते हो 2x पे, तो वहीं पे 14 प्रो मैक्स जो है 14 प्रो से बेटर साबित होता है। और जब आप उसको ले जाते हो 3x पे तो फिर ज़मीन आसमान का फर्क हो जाता है, क्योंकि 3x तो है ही नहीं 14 प्लस के अंदर, वो ऑप्टिकल जूम का पॉसिबिलिटी नहीं है। तो यहाँ पे पोर्ट्रेट कुछ नेक्स्ट लेवल की निकल के आती है 14 प्रो और प्रो मैक्स के ऊपर। अब ये जो इमेज है 48 मेगापिक्सल प्रो रॉ में मैंने शूट किया है 14 प्रो मैक्स पे, जो कि प्रो रॉ मोड 14 प्लस पे है ही नहीं। तो यहाँ पे जितना आप क्रॉप इन करेंगे आपको 14 प्रो मैक्स उतना ज़्यादा क्लियर लगेगा 14 प्लस के मुकाबले, क्योंकि 48 मेगापिक्सल है तो रेजोल्यूशन ज़्यादा है। यहाँ पे भी सेम चीज़ आपको देखने मिलेगी। इस पत्ते के ऊपर आप जब जूम इन कर देते फुल, तो यहाँ पे 14 प्रो मैक्स पे पत्ता क्लियर है, 14 प्लस पे थोड़ा सा ब्लर लगेगा। अब नाइट मोड फोटोज चेकआउट कर लेते तो यहाँ पे दोनों ने काफ़ी सिमिलर ही इमेज कैप्चर की, लेकिन 14 प्रो मैक्स की इमेज है वार्म और 14 प्लस की इमेज है थोड़ी कूलर। बाकी डिटेल्स दोनों ने इक्वली गुड कैप्चर किया है। लेकिन नाइट मोड का असली फर्क आपको यहाँ दिखेगा, जहाँ पे 14 प्रो मैक्स जो है पोर्ट्रेट फोटोज को ले सकता है नाइट मोड में, 14 प्लस नहीं ले सकता है। और 13 प्रो 13 प्रो मैक्स भी ले सकते हैं। तो प्रो मॉडल्स का ये फायदा होता है। इस इमेज में देखिए आपको और ज़मीन आसमान का फर्क देखने मिलेगा। यहाँ पे 14 प्रो मैक्स ने काफ़ी ज़बरदस्त डिटेल्स कैप्चर किया है जो 14 प्लस कर ही नहीं सकता नाइट मोड नहीं होने की वजह से पोर्ट्रेट फोटोज में। फिर बारी आती है दोस्तों मैक्रो फोटोग्राफी की, तो यहाँ पे मैक्रो फोटोग्राफी तो पॉसिबल ही नहीं है 14 प्लस में, तो इसके लिए आपको 14 प्रो मैक्स ही लेना पड़ेगा, चाहे वीडियो हो चाहे फोटो हो, दोनों में 14 प्रो मैक्स ही यहाँ पे आपकी मदद कर सकता है, 14 प्लस नहीं। तो कैमरा कंपैरिजन आपने देख लिया दोस्तों, यहाँ पे काफी सारे डिफरेंसेस है दोनों डिवाइसेस के अंदर। जब हम रियल वर्ल्ड टेस्ट करते हैं तो ना आईफोन 14 प्लस में आपको मैक्रो मोड मिलता है, ना मैक्रो मोड वीडियो में मिलता है, तो ये काफी जो है बड़ा let down है। प्रो रॉ और प्रो रेस वीडियो का सपोर्ट भी नहीं है, तो प्रोफेशनल यूज के लिए अगर आपको चाहिए तो आपको प्रो मैक्स के लिए जाना चाहिए या प्रो के लिए जाना चाहिए। और इसका सबसे अच्छा फीचर इसका टेलीफोटो जूम लेंस है, जिससे आप पोर्ट्रेट वगैरह शॉट जो है वो बेटर ले सकते हैं, और नाइट पोर्ट्रेट्स भी इसमें ही मिलते हैं आपको 14 प्रो मैक्स में, 14 प्लस में नहीं मिलते। तो डेफिनेटली यहाँ पे कैमरा के लिए ये एक वर्दी अपग्रेड रहेगा अगर आप एक्स्ट्रा पैसे देते हो तो। लेकिन अगर आपको इतना यूज नहीं है कैमरा का तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। अब बात करते हैं इस बैटरी कैपेसिटी की, दोनों की बैटरी कैपेसिटी जो है एग्जैक्टली सेम है, कोई फर्क नहीं है दोनों के अंदर। और बैटरी लाइफ जो है मुझे ऐसा लगता है लॉन्ग टर्म के अंदर आईफोन 14 प्लस ही बेटर निकाल के देगा, क्योंकि आईफोन 14 प्रो मैक्स की बैटरी लाइफ इतनी ग्रेट नहीं है। क्यों नहीं है? एक तो इसमें जो डिस्प्ले है ये 2000 निट्स की ब्राइटनेस के आता है, तो इतना ब्राइट जब जाएगा तो बैटरी बहुत ज्यादा सक करता है। दूसरी चीज है यहाँ पे इसका जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का इंप्लीमेंटेशन देखिए कितना डिस्प्ले जो है ब्राइट रहता है ऑलवेज ऑन मोड में भी, और काफी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो है दिखाते रहता है। जब ये दो चीज को आप कंबाइन करते हो और हायर रिफ्रेश रेट को कंबाइन करते हो इसके साथ, तो यहाँ पे आपको बैटरी लाइफ उतनी अच्छी नहीं निकलने वाली जितनी iPhone 14 Plus की है। हालांकि ऑन पेपर जो स्पेसिफिकेशन है एप्पल की वेबसाइट पे वो सेम ही बताते हैं, किसी किसी चीज में 14 Pro Max को बेटर बताते हैं, लेकिन actual day to day life में जब यूज करेंगे तो 14 Plus ही यहाँ पे जो है विनर रहने वाला है। अगर आप बैटरी ड्रेन टेस्ट करेंगे तो शायद 14 Pro Max जीत जाए, लेकिन एक्चुअल जब डे टू डे लाइफ में यूज करेंगे तो 14 Plus will be the winner battery के मामले में। बाकी दोस्तों दोनों में चार्जिंग कैपेसिटी सेम है, मैगसेफ सपोर्ट करते हैं। लास्ट बात है दोनों में प्राइस का डिफरेंस 50,000 रुपए का डिफरेंस है। आप बताइए कौन सा आप लेना पसंद करेंगे इस कंपैरिजन को देखने के। अगर मैं आपकी जगह रहूंगा तो शायद मैं 14 Plus ले लूं। क्यों ऐसा है? क्योंकि अगर मैं आपकी जगह हूं तो मैं कंटेंट क्रिएटर शायद नहीं हूं, तब मैं इसके लिए जा सकता हूं। लेकिन क्योंकि मैं कंटेंट क्रिएटर हूं और मुझे रील्स बनानी होती है, वीडियोस बनानी होती है, कभी कभी जो है कैमरा से शूट करना पॉसिबल नहीं होता, तो बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी मुझे चाहिए होती है, जिसके लिए मैं अपना iPhone 14 Pro Max को काफी बेटर समझता हूं। और ये मेरे लिए एक पैसा वसूल डिवाइस है, लेकिन आपके लिए होना जरूरी नहीं है क्योंकि आपको वो काम शायद ना हो जो काम मुझे है। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो। आप बताइए कौन है विनर आपके लिए, आप कौन सा डिवाइस लेना चाहेंगे। जो भी डिवाइस आप लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां से आप परचेज कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.